अरसनिक पोईजनिंग शुरू करते हैं इसको पॉज़न ओफ किंग्स बोलते हैं या किंग आज पॉज़न बोलता है कि बहुत बड़े बड़े जो राजा होते थे नंका एसेसिनेशन करने के लिए अर्सनिक को क्योंकि वाटर में सॉल्यूबल नहीं होता इसलिए अब इसकी दूसरी फॉर्म होती है जिसको बुलता है वाइड आर्सनिक जो बेसिकली क्या है आर्सनिक ऑक्साइड है यह बहुत ही जादा पॉजनस होता और यह टेस्टलेस कंपाउंड है इसलिए इसको एजा हो मिसाइड यूज कि पता भी नहीं चलता कि पॉज़निंग हो गई अब मेकैनिजम आफ टॉक्सिटी कैसे काम करता है यह बॉड़ी के अंदर जाने के बाद तो यह क्या करता है क्रैब साइकल को ब्लॉक कर देता है क्रैब साइकल जो की हमारे माईटो को रही होती है तो उसको ब्लॉक कर देता है अब वो ATP बनाने के लिए क्रेब साइकल माइट और करता है बत अगर क्रेब साइकल ब्लॉक हो जाएगी तो क्या होगा ATP कि कमी और और चाये करने लग जाएंगे दूसरा मेकनिजम क्या होता है यह वाटी के साथ कर जाता है कि बोडिके बहुत सारे एंजायम स्में ग्रूप होते हैं तो उनके साथ बाइंड कर जाएगा और फिर उस सेलुलर मेटावॉलिजम को डिस्टरफ कर देगा इसका जो मेजर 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 मेरे टॉक्सिटी का वह है और से नोलाइसिस यह क्या करते हैं यह फॉस्फेट की जगह जाके लग जाते हैं हमारी बोन्स के अ सब्सक्राइब करेगा और सिस्टम के लिए काम करता है अब देखते हैं सोर्से ऑफ आर्सेनिक यह बहुत इंपॉर्टेंट है आपको अच्छे से समझना है ठीक है तो एस्टू अथ्री सबसे पहले वाइट आर्सनिक आता कहां से है तो दो फॉर्म में होता है यह वाइट इस इस टूड़ और रेडाव और सल्फाइड यह लो और मेंट बोलते हैं एडी रियल गर बोलते हैं ठीक है फॉर्मुला में तोड़ा सा डिफरेंस है एस स्ट्री और एस टूस्टू ठीक है अब कॉपर आर्सनिक के कॉपर के कुछ कमपांड्स होते हैं जैसे शील्स ग्र और दूसरे क्या है लेड आर्सने एक सबसे पहले 15-30 मिनट में वह कैसे आएगा फिर सब नार्कोटेक्स नोसम्टम कितनी देर में तो बंदर से 30 मिनट आते हैं और मुकस और यह चाहिज है अच्छे पैसे याद रखंग अपको बात है इसके साथ ड़ाइरिया और टेनिस तो painful contraction hoot a tennis नुस और राइस वाटर स्टूल होते हैं याद है है राइस वाटर स्टूल को अंदर के अंदर देखने को मिलते हैं राइस वाटर स्टूल इसके अंदर भी होता है तो इंटेंस थर्स्ट और डिहाइडरेशन अगर यह उता है ना तो हम बोलते की रेमिशन हो रहा है सिंटम्स वापिस आ रहे हैं ठीक है और डियादा होता है ठीक है और काडियक फेलियर के वज़े से डैथ होती है नाव कमिंग टू नार्कोटिक फेस नार्कोटिक में दो से तीन घंडे के अंदर सिंटम आते हैं और यह तब होता है बहुत ज्यादा अब्स जाता है इसमें ना जीए टी की इंफ्लेमेशन नीं हो फेटल पीरेड 12-48 घंटे होता है पर दो से तीन घंटे के अंदर भी डैथ हो सकती है यह देख रहो आप नार्कोटिक के केस में अब एक्यूट आर्सेनिक होई है तो हम सिंटम्स के बेसिस पे क्या क्या ट्रीटमेंट देते हैं तो स्टमक वाश करते हैं ठीक है मिल्क और और से यह नहीं करते हैं फ्रेश्ली प्रेसिपिटेट फेरिक ऑक्साइड याद रखना है आपको क्यूंकि फ्रेश्ली प्रिपेर्ट होता है वह एक आर्सेनाइट बना देता है तो ग्रिसी सबस्तांस यूज़ करते हैं जैसे बटर जिससे कि उसका अबजॉप्शन डिले तो यह अपने अपने कर जाते आर्सेट के साथ और जो एंजाइम के अंको फ्री कर देते हैं तो यह जो बील आर्सेनिक का कॉंपलेक्स होता ना इसको कड़नी वह एक्सक्रीट कर देती है और क्या पैरेंट एल फ्लूट्स देते हैं ग्लूकोस देते हैं हम सोडियम हाइड्रोजन कार्वोनेट देते हैं जिससे की एसेड बेस बैलेंस ब्रिड़ाए वो सही हो जाए मौर्फिन देते हैं जिसे पेन में रिलीव हो आइस देते हैं थरस्ट को कंट्रोल करने के लिए बलड या प्लाज्मा ट्रांस्फूज़न भ अब आर्सनिक में पोस्टमोटम चेंज इसक्या देखने को मिलते हैं तो एक्सटर्नली देखेंगे ना तो जैसे वह सब्सक्राइब को सब्सक्राइब के हैं चोटे-चोटे डॉट डॉट साइज के हैं ठीक है सब्सक्राइब होता है तो यह निक आसे होती है तो after effects हो सकते हैं यह acute poisoning के या फिर small doses में किसी को administer किया जा रहा है arsenic तो उसकी वज़े से हो सकता है water contamination की वज़े से हो सकता है या फिर compromised excretory capacity मतलब की body की capacity में कोई दिक्कत आ गई है जिसकी वज़े से वह अब देखो इसमें जो science and symptoms आते हैं उसकी कुछ stages होती है वह आपको अच्छे से याद रखने हैं पहली है जिसमें देखने को मिलेगा loss of appetite देखने को मिलेगी और यह स्टेज ना इसमें पता नहीं आपको अच्छे से याद रखनी है बिल्कुल आर्शनिक पहुजनिंग का हॉलमार्ग फीचर है एक ठीक है मीस लाइन्स देखने को मिलती है फिर nervous disturbances में क्या होता है टिंगलिंग होती है नंबनेस होती है परेसिस होता है और नियूरोपैथी जो है ना यह आर्शनिक पॉजनिंग का हॉलमार्ग है ठीक है तो और यह जो skin rest stage में यह मीस लाइन्स और रेंड्रॉप पिंग्मेंटेशन यह भी बहुत इंपोर्टेंट है अब पैरिफेरल नियूराइटिस देखने को मिलता है जिसमें गलव एंड स्टॉकिंग पैटन देखने को मिलता है नस्थीशिया का मतलब की फिंगर्स यहां पे जहां तक पहनते हैं जहां तक स्टॉकिंग्स होते हैं लेक्स में उस जगह तक क्या होगा वहां पर लॉस अफ सेंशिशन हो जाएगा ठीक है अब ट्रीटमेंट क्या देंगे सबसे पहले तो एक्सपोजर को तुरंत रोग देना पड़ेगा एक्सपोजर को फिर हम ब्रेटिश पहीने में रिकवरी हो जाती है अगर रिकवरी नहीं हुई और पेशन्ट की डैथ होगी तो पोस्टमोटम चिंज जिस क्या आएंगे जो डिकम्पोजीशन होती है बहुत दीर दीर बॉड़ी डिकम्पोज होती है इमसीएशन होता है पेशेंट के अंदर फैटी लीवर हो इसमें ना कोई टेस्ट होता है और इसमें क्या होता है थोड़ी देर तीन से चार गंटे बाद ऐसे शुरू होते हैं तो ऐसे बंदा भाग सकता है डिपेंड करता माउंट पे ठीक है इससे दोनों तरीके की पॉजनिंग की जा सकती है ऐसे एक्यून एक्यूट अज़र च्राणिक नाओ कमिंग टुवर्ट अडिस एडवांटेजिस टीक है डिसटेक्ट इवन आफ्टर मैनी इस क्योंकि यह डिटेक्ट किया जा सकता है बहुत सालों बाद भी बॉडी टिकम्पोज हो गई उसके बाद भी इसको डिटेक्ट किय सकता है ठीक है अब टॉलेरेंट पीपल कौन होते हैं जो फिनोमेना होता है वह क्या होता है कि जब हम किसी आसी डाट बॉड़ी का सेंपल कलेक्शन करते हैं के उसमें लगता है कि आर्षानिक वह तो हम नियरवाइश अलीक बीकल गफटे यहां कि उस्सें में यह होता है कि जो आर्षेनिक बॉड़ी के अंदर था वो इंबाइब कर गया मतलब वह एक तरीके से बाहर के तरफ स्वाइल में चला गया थोड़ा सा विसलिए सो यह थी क् क्यूट आर्सनिक पोजनिंग मिलते हैं नेक्स वीडियो के अंदर मेरी थोड़ी तब्याद ठीक नहीं थी तो अगर कुछ भी गलते हुई हो तो उसके लिए सौरी मिलते है नेक्स वीडियो में अगर आपको कोई भी चीज समझ नहीं आई ना तो आप कमेंट सेक्शन में लि